हम शुरू करते हैं worksheet नंबर 45। ये worksheet आपकी KG to second class की है, ठीक है। इसको मैं बना रही हूँ, आप लोग देख लेंगे। पहले आप लोग अपने पेरेंट्स से ये सारी चीज़ें अच्छे से लेबल करवा लेंगे, डेट डलवा लेंगे आज की 26। इसके अलावा अपना क्लास, अपना सेक्शन और अपने टीचर का नाम, साथ में अपना नाम भी लिखवा लेंगे अच्छी अच्छी राइटिंग में, ठीक है। उसके बाद ये काम आप अपने आप से करना शुरू करेंगे, ठीक है। देखिए सबसे पहले यहाँ क्या लिखा है, अपोजिट वर्ड्स। अपोजिट वर्ड्स का मतलब क्या होता है? उल्टे शब्द। क्या होता है? विलोम शब्द, है ना। यानी कि जैसे मैं कहूँ दिन, तो दिन का क्या हो जाएगा? रात। यानी कि डे, डे का क्या हो जाएगा? Night, N I G H T, night, यानी कि दिन का रात, है ना। इसको ही हम लोग कहते हैं अपोजिट वर्ड, जिसमें उल्टे बोले हम। ब्लैक का क्या हो जाएगा? वाइट, है ना। इस तरह से इसको हम बोलते हैं अपोजिट वर्ड, ठीक। चलिए अब देखते हैं इसमें हमें क्या करना है। Let us find out more about you, so circle, draw, write your answer, ठीक है। आप, हम आपके बारे में जानना चाहते हैं और जो भी चीज़ है उसको आप सर्कल करेंगे, उसको दोबारा अपनी कॉपी में बनाएंगे और अपना आंसर लिखेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं हमें क्या करना है आज। यहाँ देखिए क्या लिखा है, question number 1, how do you feel today. आज आप कैसा महसूस कर रहे हैं, मतलब आज का दिन आपके लिए कैसा है। अगर आपकी सुबह ही सुबह मम्मा ने डांट लगा दी है तो, तो आप कहेंगे मैडम मेरा तो मूड सैड है। लेकिन आज अगर सुबह ही सुबह मम्मा ने आपको 10 रुपीज़ दे दिए हैं खर्च करने के लिए कि जाओ चॉकलेट ला के खा दो, तो आप क्या कहेंगे, मैम आज मैं तो बहुत हैप्पी हूँ, मुझे तो 10 रुपये मिल गए चॉकलेट खाने के लिए, है ना। तो अब जैसा भी आपका आज मूड है, यानी जैसा भी आपको अच्छा लग रहा है या बुरा लग रहा है, तो उसके साथ आप अपना सर्कल बनाएंगे, ठीक है। हैप्पी माने क्या होता है? H A double P Y, happy. Happy माने होता है खुश। S A D sad, sad माने होता है उदास, ठीक है। जब आपके साथ कुछ अच्छा होता है तो आप खुश होते हैं और अगर कुछ बुरा होता है तो आप उदास होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, how are your hair. अब आपके बाल जो हैं वो कैसे हैं? शॉर्ट, शॉर्ट माने छोटे, S H O R T, short, short माने छोटे। L O N G, long, long माने लंबे। अब आपसे पूछते हैं कि आपके बाल कैसे हैं। अब क्योंकि वीडियो मैं बना रही हूँ तो मैं तो कहूँगी भाई मेरे बाल तो बहुत लंबे हैं, ठीक है, तो मैं तो इसको सर्कल करूँगी। अब आप बताइए आपके बाल कैसे हैं, आपके बाल लंबे हैं या छोटे? तो अगर छोटे हों तो आप इसको सर्कल करेंगे और अपनी कॉपी में बनाएंगे, और अगर लंबे होंगे तो आप इसको सर्कल करके अपनी कॉपी पे बनाएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
यहाँ लिखा है third question, which hand do you use to write. आप लिखने के लिए कौन से हाथ का इस्तेमाल करते हैं? राइट, राइट माने सीधा हाथ, R I G H T, right, ठीक है, या left, L E F T, left, left माने उल्टा हाथ। तो अब फिर वही बात, क्योंकि worksheet मैं बना रही हूँ तो मैं अपने बारे में बताऊंगी, तो मैं तो उल्टे हाथ से लिखती हूँ, इसलिए मैं क्या लिखूंगी, लेफ्ट, ठीक है। आप सीधे हाथ से लिखते हैं तो आप राइट हैंड को सर्कल करेंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है आपका, where do you stay for most of the time nowadays. आजकल जब बीमारी का दौर चल रहा है, कितने लोग बेचारे बीमार हैं, है ना, तो आप क्या कर रहे हैं, आप कहाँ हैं, अपना मतलब अपना ज़्यादातर टाइम आप कहाँ गुजार रहे हैं, इनसाइड यानी कि घर के अंदर या आउटसाइड घर के बाहर। इनसाइड की स्पेलिंग क्या है, I N S I D E, inside. और आउटसाइड की स्पेलिंग क्या है, O U T S I D E, outside, ठीक है। तो मैं तो भाई इनसाइड हूँ क्योंकि मैं कहीं जा ही नहीं पा रही हूँ, ठीक है। तो आप भी बताएंगे कि आपने अपनी छुट्टियों में कहाँ रहे आप लोग, घर के अंदर या घर के बाहर। तो मेरे हिसाब से सबका आंसर घर के अंदर ही होगा। क्यों? क्योंकि हमारे पेरेंट्स हमें कहीं जाने ही नहीं दे रहे, कह रहे बीमारी है बाहर नहीं जाओ, नहीं तो आप बीमार पड़ जाओगे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which weather do you like the most, यानी कौन सा मौसम आपको बहुत ज़्यादा पसंद है। Hot, H O T, hot, hot माने गर्मी, C O L D cold, cold माने ठंडा। तो अब इन दोनों में से आपको कौन सा मौसम पसंद है? तो देखिए मुझे तो भैया गर्म और सर-, सर्दी वाले दोनों मौसम पसंद हैं, लेकिन मुझे गर्मी का मौसम ज़्यादा पसंद है। क्यों? क्योंकि हम इसमें आइसक्रीम्स खा सकते हैं, है ना, कोल्ड ड्रिंक भी पीते हो। भाई कोल्ड ड्रिंक पीना तो मेरी फेवरेट है, जो मैं सर्दियों में नहीं कर पाती, मेरी मम्मी नहीं करने देती हैं मुझे, है ना। तो अब आप भी बताएंगे कि आपका कौन सा मौसम फेवरेट है, आपको सर्दियाँ अच्छी लगती हैं कि गर्मियाँ। तो आपको अपने सारे आंसर्स यही करके देना है। अब देखिए आप पिक्चर्स नहीं बना सकते, इसलिए आप ये वर्ड्स लिखेंगे और इसको ही सर्कल करेंगे, ओके, क्योंकि आप लोग ड्रॉ नहीं कर पाएंगे, थोड़ी मुश्किल भी ड्राइंग है। अगर आप ड्रॉ कर सकते हैं या अपने पेरेंट्स से ड्रॉ करवा सकते हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज़ आप लोग ऐसे ही कर लेंगे, ठीक है। चलिए तो ये वीडियो हमारे यहाँ फिनिश होती है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.